नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग UPPCS exam 2022 और lt grade exam के लिए जीएस टॉप 20 का ये तेरहवां सेट आज हम लोग हल करने वाले हैं। इसके पहले 12 सेट अपलोड कर दिया गया है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। दोस्तों यदि आप UPPSC या फिर UPSSSC exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए ये बेहतर मौका है। Unacademy आपके लिए लेकर के आया है अनलॉक 20, जिसमें आपको फ्लैट 20% का ऑफ दिया जाएगा। यह ऑफर आज तक के लिए ही वैलिड है। आज यदि आप Unacademy पे subscription लेते हैं तो आपको 20% का ये ऑफर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और मेन हाईलाइट जो देख सकते हैं आप, फीस स्ट्रक्चर में जो 20% लेस करने के बाद दिया गया है, आप इसे भी देख सकते हैं। तो ये ऑफर आज तक के लिए ही वैलिड है। आप जो है Unacademy लर्निंग ऐप download करके प्ले स्टोर से वहाँ से जाके आप subscription ले सकते हैं। दोस्तों Unacademy पे जो है, यदि आप UPPCS exam 2022 prelims की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy पे Sarathi batch course for UPPCS prelims GS 2022 शुरू कर दिया गया। ये बैच 16 फरवरी 2022 से स्टार्ट है और 6 मंथ का कोर्स का ड्यूरेशन है। लैंग्वेज हिंदी मीडियम है। तो आपको जो है यहाँ पे UPPSC और UPSSSSC के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा जो है पूरे सिलेबस को कंप्लीट कराया जाएगा। ये आपका जीएस 2022 प्रीलिम्स के लिए होगा। तो यदि आप इस बैच से जुड़ना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, या फिर आप Unacademy का जो है लर्निंग ऐप download करके वहाँ से आप subscription लेके इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। तो यदि आप subscription लेना चाहते हैं Unacademy पे तो हमारा रेफरल कोड आप यूज कीजिएगा EXAMLEARNER, जिससे आपको 10% का discount भी मिल जाएगा। तो ये आप रेफरल कोड subscription लेते समय यूज जरूर कीजिएगा। तो आज का जो पहला प्रश्न है, ऑस्टियोमैलेशिया या सूखा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, विटामिन डी की कमी से होता है सूखा रोग, या इसे रिकेट्स कहते हैं। ये विटामिन डी की कमी से होता है। मक्खन हो गया, मछली का तेल हो गया, सूर्य प्रकाश इसके प्रमुख स्रोत हैं। अगला प्रश्न है, अगर किसी मनुष्य के शरीर में जिंक तत्वों की भारी कमी हो जाए तो वह किस बीमारी से ग्रसित हो सकता है? तो वह नपुंसकता से ग्रसित हो सकता है। ये ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। जिंक शरीर में विटामिन ई प्रदान करता है और जिंक की कमी से व्यक्ति अत्यधिक आलसी व नपुंसक होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है?
तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, अग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज। अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसे हार्मोन तथा पाचक रस का स्राव होता है। ट्रिप्सिन नामक हार्मोन ट्रिप्सिन नामक जो है एंजाइम का स्रावण अग्नाशय द्वारा ही किया जाता है, जो कि प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में तोड़ता है और मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वह है लीवर। तो यहाँ पे बी विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में दल रहित लोकतंत्र समर्थक थे? तो वह थे जयप्रकाश नारायण। सी ऑप्शन यहाँ सही होगा। जयप्रकाश नारायण भारत में दल रहित लोकतंत्र के समर्थक थे। उनके अनुसार भारत में दल रहित राजनीति होनी चाहिए और जयप्रकाश नारायण कांग्रेस समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए थे। 1942 में के भारत छोड़ो आंदोलन में वे सक्रिय रूप से भाग भी लिए थे और हजारीबाग जेल से भागकर वह केंद्रीय संग्राम समिति की स्थापना भी किए थे। आज़ादी के बाद वे विनोबा भावे के सर्वोदय आंदोलन से भी जुड़ गए थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला दिया गया है गोपाल स्वामी अयंगर, दूसरा है डॉक्टर के एम मुंशी, तीसरा एच सी मुखर्जी और चौथा है एस वरदाचारी। तो उपयुक्त में से कौन संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों में शामिल थे? तो इसमें गो, एन गोपाल स्वामी अयंगर थे कि एम मुंशी थे, दो लोग। तो ये ऑप्शन सही होगा, एक और दो। और प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वह थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अन्य सदस्यों में थे एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर थे, डॉक्टर के एम मुंशी थे, सैयद मोहम्मद सादुल्ला थे, एन माधवराव जो कि बी एल मित्र के स्थान पर थे ये, और टी टी कृष्णमाचारी ये डी पी खेतान के स्थान पर। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की स्वतंत्रता भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निहित नहीं है? तो इसमें आर्थिक स्वतंत्रता निहित नहीं है, सी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में आर्थिक स्वतंत्रता की कहीं भी चर्चा नहीं की गई है। संविधान में विचार, अभिव्यक्ति, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता की बात की गई है। देश के सभी नागरिकों के लिए सामाजिक, राजनैतिक के साथ आर्थिक न्याय की बात भी कही गई है। तो आर्थिक स्वतंत्रता ये संविधान की प्रस्तावना में निहित नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न पर विचार कीजिए। पहला है जन्म से, दूसरा है देशीकरण, तीसरा दिया गया किसी भूभाग की समाविष्टि द्वारा। तो उपयुक्त में से किस प्रकार के तरीके से नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? तो तीनों के द्वारा ही नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों की शिक्षा और संस्कृति संबंधी अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो है अनुच्छेद उनतीस। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। अनुच्छेद उनतीस में यह प्रावधान किया गया है कि भारत के किसी भाग में रहने वाले नागरिकों को अपनी बोली, भाषा, लिपि तथा संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार प्राप्त है। इसके अतिरिक्त किसी भी नागरिक को राज्य के अंतर्गत आने वाले संस्थान में धर्म, जाति या भाषा के आधार पर प्रवेश से नहीं रोका जा सकता है। तो ये आपका अनुच्छेद उनतीस में प्रदान किया गया है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं? पहला दिया गया अनुच्छेद 19 के तहत प्रदत्त मौलिक अधिकार, दूसरा अनुच्छेद 21 के तहत प्रदत्त मूल अधिकार, तीसरा है अनुच्छेद 29 के तहत प्रदत्त मूल अधिकार। तो इसमें पहला और तीसरा तो है, दूसरा नहीं है, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा, एक और तीन। अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 29 के तहत प्रदत्त मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। अनुच्छेद 21 के तहत दिए गए अधिकार भारतीयों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त है। तो केवल भारतीयों को प्राप्त जो मूल अधिकार है वो आपका अनुच्छेद पंद्रह है, सोलह है, उन्नीस है, उसके बाद उनतीस है और तीस के तहत जो है प्राप्त मूल अधिकार वो है केवल भारतीयों को है। और भारतीयों के साथ साथ विदेशियों को प्राप्त मूल अधिकार जो कि अनुच्छेद चौदह है, बीस है, इक्कीस है, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, ये सभी मूल अधिकार जो है भारतीयों के साथ साथ विदेशियों को भी प्राप्त है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रबंध करेगा? तो यह कहा गया अनुच्छेद 45 में, बी ऑप्शन सही होगा। अनुच्छेद 45 में यह कहा गया है कि राज्य सभी बालकों को 14 वर्ष की आयु पूरी करने तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करेगा। राज्यों का यह कर्तव्य नीति निदेशक तत्व के उदार बौद्धिक सिद्धांत के अंतर्गत आता है, जिसमें, जिसके माध्यम से राज्यों को निर्देश दिया जाता है कि सभी बालकों को 14 वर्ष पूरा होने तक अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान करे। यह सिद्धांत छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा लागू किया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में उपराष्ट्रपति सॉरी राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी किया जा सकता है? पहला दिया गया जब दोनों सदन सत्र में न हो। दूसरा है सरकार के समक्ष आकस्मिक परिस्थिति विद्यमान हो। उपयुक्त में से सही है कौन सा? तो दोनों ही सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। इसके अतिरिक्त यदि राष्ट्रपति को ऐसा प्रतीत हो कि किसी मुद्दे पर विधि निर्माण की तत्काल आवश्यकता है तो वह उस मुद्दे पर विधि निर्माण के लिए अध्यादेश भी जारी कर सकते हैं। तो आर्टिकल पूछा जाए किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जो है जारी कर सकते हैं राष्ट्रपति, तो अनुच्छेद 123 के तहत। अगला प्रश्न है आपका, संविधान की बारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कितने विषयों को सम्मिलित किया गया है? तो इसमें 18 विषयों को सम्मिलित किया गया है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। संविधान की बारहवीं अनुसूची नगर पालिका, नगर पालिका से यह संबंधित है, उसमें अनुच्छेद 243 डब्ल्यू के तहत 18 विषयों को सम्मिलित किया गया है। इन 18 विषयों पर नगर पालिका को विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। और ग्यारहवीं अनुसूची में यदि पूछा जाए तो ग्यारहवीं अनुसूची के तहत पंचायतों को 29 विषयों पर नियम बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। तो यहाँ पे बारहवीं अनुसूची पूछा गया, सी ऑप्शन सही होगा अठारह।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? पहला दिया गया संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, दूसरा है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, तीसरा है राज्यों के मुख्यमंत्री और चौथा है उपराष्ट्रपति। तो दिए गए कोड की सहायता से उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे पहला और दूसरा संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की भी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसके अलावा जो है राज्यों के राज्यपाल हो गए, वित्त आयोग के अध्यक्ष की भी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा किया जाता है और जबकि केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और उपराष्ट्रपति की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है, उसे लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुना जाता है। तो यहाँ पे एक दो यानी कि ए ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेशों में विधानमंडल के सृजन के लिए अधिकृत है? तो वह है संसद। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। संसद को यह अधिकार प्राप्त है कि वह संघ शासित प्रदेशों में अपनी शक्ति का प्रयोग करके विधानमंडल की स्थापना कर सकता है। वर्तमान में दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर राज्य के लिए विधानमंडल का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें चार कथन दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। तो पहला जो दिया गया मंत्रिपरिषद का एक निश्चित कार्यकाल होता है, ये आपका गलत है। दूसरा है मंत्रिपरिषद के सदस्य सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं, बिल्कुल सही है। और तीसरा है मंत्रिपरिषद के सदस्य व्यक्तिगत रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होते हैं, ये आपका गलत हो जाएगा। और चौथा है मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या लोकसभा के सदस्यों की संख्या की पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो ये भी सही है। तो असत्य यानी कि गलत कथन पूछा गया था, पहला और तीसरा गलत है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। मंत्रिपरिषद का कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता है, वह तब तक अस्तित्व में बनी रहती है जब तक उसे लोकसभा में बहुमत प्राप्त होता है। और मंत्रिपरिषद के सदस्य वो व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं, इसलिए आपका कथन एक और तीन जो है सत्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय विधि के शासन का संरक्षक है, यह टिप्पणी किस वाद में की गई थी? तो किया गया था विजय मोहंती बनाम जादूवाद, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। विजय मोहंती बनाम जादूवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय देते हुए कहा था कि सर्वोच्च न्यायालय विधि के शासन का जो है संरक्षक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग शांतिमय सामाजिक क्रांति के प्रति संविधान निर्माताओं की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करते हैं? तो यहाँ पे तीनों ही है, तो डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त तीनों। संविधान की प्रस्तावना में लोगों को सामाजिक राजनीतिक प्राधिकार प्राप्त हैं, जिनकी मूल अधिकार के माध्यम से रक्षा करने का प्रावधान संविधान में दिया गया है। इसके अतिरिक्त राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी कल्याणकारी राज्य की स्थापना की बात करते हैं, जिसमें नागरिकों को उनकी जरूरत के अनुसार राज्य द्वारा उपबंध किए जाते हैं। अतः तीनों के माध्यम से ही संविधान निर्माता शांतिमय और सामाजिक क्रांति के लिए अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित करते हैं। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, संविधान संशोधन के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें आप देख सकते हैं सी ऑप्शन कि आधारिक संरचना में संशोधन नहीं किया जा सकता है, ये आपका सही है। संविधान की आधारिक संरचना में संशोधन नहीं किया जा सकता है। केशवानंद भारती केस में निर्णय देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसा कहा था, यदि कोई ऐसा संविधान संशोधन किया जाता है जिससे संविधान का आधारभूत ढांचा नष्ट होता है तो सर्वोच्च न्यायालय उस संशोधन को अवैध घोषित कर सकता है। और अगला क्वेश्चन है, एक सौ दोवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने से। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। एक सौ दोवां संविधान संशोधन ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देने से संबंधित है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग उन्नीस सौ तिरानवे में संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित किया गया था और इस संविधान संशोधन के माध्यम से राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों के संबंध में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को निर्दिष्ट करने के लिए राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है और संविधान के अनुच्छेद 340 में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन का भी प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में सुमेलित नहीं है कौन सा? तो चार ऑप्शन है, इसमें आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी विकल्प इक्यावनवां संविधान संशोधन दिया गया है बच्चों की शिक्षा से संबंधित, जो कि गलत है। इक्यानवेवां संविधान संशोधन ये मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या से संबंधित है। इस संविधान संशोधन के माध्यम से यह निर्धारित किया गया कि मंत्रिपरिषद की कुल संख्या कुल सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। बाकी सभी सुमेलित हैं। इकतीसवां संविधान संशोधन यह लोकसभा के सदस्यों में वृद्धि से संबंधित है। बावनवां संविधान संशोधन दल बदल कानून से संबंधित है और सौवां संविधान संशोधन भारत बांग्लादेश के बीच भू समझौता से संबंधित है। तो आपका यहाँ पे सी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों ये था आपका आज के टॉप ट्वेंटी जीएस के क्वेश्चन का तेरहवां सेट। इसके पहले बारह सेट अपलोड किए गए हैं, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाके Exam Learner लिख करके सर्च कर सकते हैं और ज्वाइन करके आप पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।